phase 2 में सेलेक्ट होने के लिए क्या करें? काफी बच्चों को ये सवाल रहता है, बच्चे पूछते हैं लगातार कि सर क्या ऐसा करें कि जीडी में फाइनल सिलेक्शन हो जाए। सो आज के इस छोटे से इवेंट में मैं आप लोगों को पाँच इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं जो आपको ध्यान रखनी और ये फाइनल सिलेक्शन करवाने में आप लोगों के लिए काफी मददगार होंगी। सबसे पहले आप सभी जानते हैं कि airforce के अंदर जीडी के अंदर बच्चे आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स को बहुत ज्यादा ऑब्जर्व किया जाता है, जो कि एक एडेप्टेबिलिटी टेस्ट है, आपकी पर्सनालिटी का इवैल्यूएशन करने के लिए इस टेस्ट को लिया जाता है। तो मैं आप लोगों को पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। उन पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में आप लोगों को उन पे काम करना है और जब आप उन पे काम करेंगे तो डेफिनेटली आपकी पर्सनालिटी जो है वो एक लेवल वन से लेवल टॉप पे जरूर पहुंच जाएगी और आप डेफिनेटली कहेंगे कि सर डेफिनेटली आपने काफी इंपॉर्टेंट चीज हमारे साथ शेयर की है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो बच्चे, जैसे कि हम मैं एक कोट के साथ बोलता हूं, लेट्स टच द स्काई, आओ आसमान छू लें, क्योंकि हमारी कहानी भी कुछ ऐसी ही है, क्योंकि इंडियन airforce मतलब आकाश को छूने वाला, ठीक है ना, एक पहला स्टेप हम जो है भरने जा रहे हैं। सो, आपको बताना चाहूं बच्चे, आ, ये सवाल स्टूडेंट्स का रहता है कि ये पाँच टिप्स से क्लियर होगा phase 2. ये कौन सी पाँच टिप्स हैं, ये कौन से पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो बहुत ही ज्यादा खास, बहुत ही ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो देखिए, सबसे जरूरी चीज जिसको मैं कहता हूं गोल्डन टिप्स, और इसमें भी निकल कर आता है, दैट इज आर्टिकुलेशन. आर्टिकुलेशन क्या होता है? काफी लोग इसको लेकर बड़ा कंफ्यूज रहते हैं। आर्टिकुलेशन मतलब क्या? इस दुनिया में जो इंसान अच्छा बोलना जानते हैं तो इसका मतलब है कि उस इंसान का आर्टिकुलेशन बहुत अच्छा है। आर्टिकुलेशन को और अगर डिटेल में समझने की कोशिश करें कि जैसा आप दिल से बोलना चाह रहे थे वैसा ही आपने अपने थॉट्स को सामने वाले के पास जो है प्रेजेंट कर दिया, उसको कहते हैं कि आपका आर्टिकुलेशन सही है। कभी आप लोगों ने स्टेज पर परफॉर्म किया हो तो आप लोगों ने ये चीज महसूस की होगी कि जैसा हम बोलना चाह रहे थे और वैसा नहीं बोल पाते तो एक गिल्ट हमारे अंदर रहता है कि सर उतना अच्छा नहीं बोल पाया, सोचा तो बहुत अच्छा था। तो उसी को कहते हैं कि हम आर्टिकुलेशन अच्छा नहीं था, दैट्स वाई प्रेजेंटेशन स्किल्स उतनी अच्छे तरीके से निकल के नहीं आई। और यही एक सबसे बड़ी कमी है स्टूडेंट्स की जो देखने को मिलती है कि सर टॉपिक की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से की, सर याद भी बहुत अच्छा था, वहां पे जाके सर नर्वस हो गया, सर वहां पर प्रेजेंट नहीं कर पाया, आता सब कुछ था बट हुआ नहीं। तो बच्चे इस चीज को कहते हैं आर्टिकुलेशन का अच्छा ना होना। और आर्टिकुलेशन को अच्छा करने के लिए बच्चे मैं आप लोगों को आज टिप्स बता रहा हूं। एक मिनट का जो आप, जैसे कि आप जानते हैं कि उसमें सेल्फ इंट्रोडक्शन और टॉपिक का नरेशन आपको airforce में बोला जाएगा, तो मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप एक मिनट के अंदर प्यारे बच्चों अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन को रिकॉर्ड कीजिए सेल्फी कैमरे से। अब बच्चे मिरर का जमाना नहीं है, अब टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, तो हमें भी अपने आप को जो है अपग्रेड करना पड़ेगा। और आपकी बेटरमेंट के लिए बच्चे मैं बता रहा हूं कि आपको हर रोज एक एक क्लिप रिकॉर्ड करनी है अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन की। उसमें आपको देखना है अपने फेशियल एक्सप्रेशंस, जो कंटेंट आपने लाइन याद की है, airforce का जो 30 मिनट्स का जो मैंने 30 सेकंड का जो मैंने आप लोगों को जो कॉन्सेप्ट बताया उसको आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। जैसे जैसे आप ये करेंगे तो आपको डेफिनेटली ये महसूस होगा अंदर से आपका आर्टिकुलेशन ग्रेजुअल इंप्रूव होगा और आप डेफिनेटली बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पर अपने आप को प्रेजेंट कर पाएंगे। It's all about your psychology. और जब आप परफॉर्म करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, अपनी वीडियो को खुद ही देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अब मुझे जो है ऐसे नहीं करना था, यहाँ पे मैं फेशियल एक्सप्रेशन मेरा सही नहीं था, मुझे ऐसे बोलूंगा मैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये बच्चे आर्टिकुलेशंस का पॉइंट है जो कि आप लोगों को इंप्रूव करते ही आपको डेफिनेटली फेज टू के अंदर सिलेक्शंस की एक कड़ी में आपकी जो है नाम जो बच्चे लिख दिया जाएगा। दूसरा यहां पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दैट इज कॉन्फिडेंस। ये कहा जाता है कि confidence is key to success, but क्या है रियलिटी? सर कॉन्फिडेंस आता कैसे? क्या सर इसके लिए कुछ करना पड़ता है क्या? बिल्कुल मेरे दोस्त, ध्यान से सुन लीजिएगा इस बात को। जो भी इंसान बहुत कॉन्फिडेंट बोल पा रहा है मतलब उसकी साइकोलॉजी इंप्रूव हो चुकी है कि बोलने से कुछ नहीं होता है। और बच्चे कहते हैं कि करने से ही हमें आता है, practice makes a man perfect. ये स्टेटमेंट आप लोगों ने सुनी होगी, बट कितनी सही है कितनी गलत है मैं आपको बता दूं बच्चे, अगर रुई के हथौड़े से बनाकर मैं दीवार तोड़ने की कोशिश करूंगा तो जिंदगी भर वो चीज नहीं होगी। और इसीलिए कहा जाता है स्टेटमेंट्स को हम कहते हैं right practice makes a man perfect. एक सही तरीका ही इंसान को सफल बनाता है। और कहते हैं कि बच्चे ये confidence is key to success, सही तरीके को यूज कर कर ही आप कॉन्फिडेंस गेन कर सकते हैं। देखिए बहुत कमाल की बात यह है कि बच्चे आपका आ, शब्दों की इंपॉर्टेंस बहुत कम है, बट आप क्या बोलते हैं बहुत ज्यादा जरूरी है। और मैं हमेशा कहता हूं कि आप क्या बोल रहे हैं ये मैटर नहीं करता, बट आप कैसे बोल रहे हैं ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। इसी को बच्चे हम कहते हैं कॉन्फिडेंस। और जिसने भी कॉन्फिडेंस जिस इंसान के अंदर भी है वो डेफिनेटली चुंबक की तरह जो बच्चे लोगों को खींच लाता है। और इसको इंप्रूव करना, जैसे आर्टिकुलेशन इंप्रूव होगा दोस्तों, जो मैंने आपको एक टेक्निक बताई कि आप सेल्फी कैमरे से अपने आपका एक जो है एक मिनट का जो हर रोज एक रिकॉर्ड कीजिए, उसको देखिए कि मैं कैसा कर रहा हूँ। आपको रेगुलर डेफिनेटली धीरे धीरे आपकी साइकोलॉजी, आपका नॉन वर्बल स्किल्स भी इंप्रूव होगा और आपकी जो एनएलपी पावर है वो डेफिनेटली धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ने लगी। यही तो होता है, अगर मुझे आज बोलना है स्टेज पे जाके तो हो सकता है पहले दिन मुझे डर लगेगा, जैसे जैसे मैं उसको रेगुलर करने लगूंगा तो धीरे धीरे मेरा ब्रेन बोलेगा अरे कुछ भी नहीं है, क्योंकि सिर्फ इमेजेस का ही गेम है और वो इमेज धीरे धीरे बदलने लगती है। तो कॉन्फिडेंस गेन करने का वही टेक्निक बच्चे, बोलिए, आप चैलेंजेस को फेस कीजिए ताकि आप अपने उस कॉन्फिडेंस को जो है गेन कर पाए। थर्ड जो important that is your body language. देखिए एक बहुत बड़ी साइंटिफिक स्टडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं बच्चे, जो कि कहा जाता है कि दस percent, seven to ten percent matters your content. आपका जो कंटेंट है, जो टॉपिक है, मैटर करेगा, और नब्बे परसेंट आप उसको कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं वो मैटर करेगा। क्योंकि अगर ऐसा होता तो airforce में वो ऐसे लिखवा लेते, देख लेते कि आपका इंग्लिश अच्छा है कि आप इंग्लिश में लिख पा रहे हो। उनको ये नहीं चाहिए, उनको चाहिए कि एक टॉपिक अगर आपको दिया जाता है, क्या उस टॉपिक को आप अंदर से अपने थॉट्स में उस टॉपिक को एक्सप्रेस कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, ये सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है और यही खास रहता है जो कि आप लोगों को डिटेल में समझना होगा, राइट दोस्तों। तो ये ध्यान रखना है। तो मैंने यहाँ पे बोला बॉडी लैंग्वेज का जो पॉइंट्स है ये मैटर करता है 55%। 55% आपकी शारीरिक भाषा मैटर करती है। बोलोगे सर शारीरिक भाषा का मतलब क्या होता है? देखिए दोस्तों, शारीरिक भाषा की जब मैं बात करता हूं तो इसमें आपका फेशियल एक्सप्रेशंस, आपके जेस्चर्स, इवन आपकी आईब्रो, राइट, इवन आपका फेस स्माइल, आपकी एक कह सकता हूं यहां पर कि आपने अपने आप को कैसे प्रेजेंट किया इफेक्टिवली, ये सब बच्चे 55% के अंदर मैटर करता है। और इसका एक दूसरा एस्पेक्ट होता है जिसको हम टोन कहते हैं, वॉइस कहते हैं, जो कि 38% मैटर करते हैं। दोनों को ऐड करते हैं तो बच्चे हमारा यहाँ पे 90-93% बनता है। इसको हम नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं, जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है। आज आप मुझे लाइक कर रहे हैं, डिसलाइक कर रहे हैं just because of non verbal skills, right, और यही सबसे ज्यादा खास होता है, ठीक है। तो ये आपको इंप्रूव करने के लिए बच्चे क्या करना पड़ेगा, जैसे आपके दो पार्ट्स, हर एक चीज step by step, articulation improve होगा तो कॉन्फिडेंस भी आएगा। ये सब चीजें करोगे, अपने आप को इवैल्यूएट करोगे तो डेफिनेटली वहां से आपका बॉडी लैंग्वेज भी इंप्रूव होना शुरू होगा। इंटरकनेक्टेड है सारी की सारी चीजें, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है, अपनी बॉडी लैंग्वेज को ठीक कीजिए कि मैं कैसे बैठा हूं, कैसे मैं बोल रहा हूं, मेरे फेशियल एक्सप्रेशन ठीक है, रिकॉर्डिंग में मैंने सही किया नहीं किया, ये सब चीजें। यहां पर है बच्चे टेक इनिशिएटिव। फोर्थ पॉइंट है इनिशिएटिव। कहते हैं ना कि बच्चे जो इनिशिएट करता है, बी द फर्स्ट लिखा हुआ है यहाँ पे, हैशटैग बी द फर्स्ट. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अगर आप शुरुआत करते हैं तो बच्चे डेफिनेटली उसको अलग तरीके से काउंट किया जाता है, क्योंकि जो इंसान शुरुआत करता है, जो इनिशिएट करता है, जो पहल करता है, वो ये दिखाता है कि आपके अंदर करेज है चैलेंज को एक्सेप्ट करने के लिए। तो जब भी आपको वहां पर मौका मिले, अगर आपको टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से आता है, तो मैं आप लोगों को यही कहूंगा कि मौका मत चूकने देना, वहां पर जो है चौका मार देना, वहां पर इनिशिएटिव ले लेना, ताकि आपको सही तरीके से चीजें वहां पर जो है देखने को मिल जाएं। तो बच्चे इनिशिएटिव लेना बहुत जरूरी है जीडी के अंदर। कोशिश कीजिए कि सबसे पहले आप ही बोलो, और जब आप बोलते हो तो ऑफिसर भी देखते हैं कि भाई इस कैंडिडेट के अंदर क्वालिटी तो है। ये सारी की सारी चीजें भी ध्यान रहती हैं। फिफ्थ बच्चे इंपॉर्टेंट पॉइंट है टीम स्पिरिट। देखिए एक चीज बहुत क्लियरली मैं आपको बता दूं, जीडी का मतलब कतई नहीं होता है कि आपको वहां पर बोलना है। ग्रुप डिस्कशन, ग्रुप मतलब नंबर ऑफ पीपल, डिस्कशन मतलब बातचीत। तो इसके अंदर करना क्या है, इसके अंदर प्यारे बच्चों कि हमें सब अपनी बात को रखना भी है और दूसरों की बात को सुनना भी है। 60% बोलना जरूरी है तो 40% सुनना भी जरूरी है, क्योंकि ये कोई लेक्चरेट नहीं है, कोई स्पीच कंपटीशन नहीं है, ये डिस्कशन है जिसमें सबके बच्चे को सजेशंस या को मैं कह सकता हूं यहां पर पार्टिसिपेशंस रिलेट होते हुए यहां पर जो है देखने को मिलेंगे, और यही सबसे ज्यादा जो है यूजफुल माना जाता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। तो टीम स्पिरिट का मतलब होता है कि दूसरों को भी मौका दीजिए, उनकी बातों को भी सुनिए, उनकी बातों को सुनकर फिर अपनी बात को ऐड कीजिए, ना कि कुछ बच्चे ऐसा करते हैं कि खुद की लाइन याद कर रखिए वो चिपका देते हैं। ऐसा नहीं करना है, दूसरों को सुनना भी है और अपनी बात को कहना भी है, जो कि सबसे खास और सबसे जरूरी हो जाता है। तो टीम स्पिरिट भी बच्चे बहुत ज्यादा जरूरी है। आप लोगों को बताना चाहूंगा बच्चे, जैसा कि आप जानते हैं ये शायद चीज आपको पता होगी कि हमने जो है अभी रिसेंटली, ठीक है ना, सभी बच्चों के लिए जो airforce जिनका रिसेंटली क्लियर हुआ है तो उनके लिए बच्चे जो क्लास है वो हमने शुरू की है। यूट्यूब पे क्लास जो बच्चे शुरू हो चुकी है 19 जून से, ठीक है ना, शाम 6 बजे क्लास जो है बच्चे लाइव होती है हर रोज। और आप लोगों के लिए आरडब्ल्यू परिवार पहली बार बच्चे अपना ऑफलाइन बैच जो है शुरू कर दिया है, जो कि बच्चे 24 तारीख से हमारी पहली क्लास यहाँ पे देखने को मिलेगी। ग्रेटर नोएडा बच्चे एड्रेस है, ठीक है ना, ग्रेटर नोएडा अगर आप गूगल पे भी आरडब्ल्यू Rojgar with Ankit लिखोगे तो आपको डेफिनेटली एड्रेस मिल जाएगा वहां पे। और आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर जो फीस रहने वाली है इस बैच की वो सेवन की रहने वाली है, सात हजार रुपये रहने वाली है, जिसमें आपका रहना खाना हमारे ऑफिस के अंदर जहां पर टीचर्स रहते हैं, जो खाना टीचर्स खाते हैं वही सब कुछ फैसिलिटीज आपको देखने को मिलेगी। बैच का कोई प्राइस नहीं है। ऑफलाइन बुलाने का एक मोटिव कि यहां पर हम उन बच्चों को मोटिवेट करना चाह रहे हैं, उन बच्चों का सिलेक्शन जो है श्योर करना चाह रहे हैं जिन बच्चों का रिसेंटली अभी एक महीने बाद जो है फेज टू की डेट्स बहुत जल्दी आपको बता दूंगा मैं, बट अभी एक महीना बच्चे यहां पर है आप लोगों को फेज टू की तैयारी के लिए, ठीक है ना। एक महीना बच्चे आप लोग तैयारी कर लीजिए, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आप लोगों का सिलेक्शन हंड्रेड एंड वन परसेंट हो जाएगा। All India rank one, all India rank two, all India rank seven, all India rank eight, all India rank nine बच्चे जो कि अभी रिसेंटली दिए हैं। वन फोर्टी सिलेक्शन, एक सौ चालीस सिलेक्शन और बच्चे यहाँ पर जो है फाइनल में आपकी बार airforce में सेलेक्टेड है। फाइनल सिलेक्शन हंड्रेड से नीचे नीचे जो हंड्रेड की लिस्ट में थर्टी स्टूडेंट्स, टॉप फाइव में बच्चे ये कैंडिडेट हमारे जो कि हंड्रेड टॉप टेन के अंदर जो हमारे जो कैंडिडेट है फाइव है, all India rank, all India rank two, seven, eight और नाइन। तो आपको जहां आप पढ़ रहे हैं बिल्कुल श्योर आपकी सिलेक्शंस की गारंटी है, श्योरिटी है। मेहनत आप कीजिएगा, मेहनत करने के लिए जब आप पहुंचोगे तो डेफिनेटली तैयार हम हैं बच्चे आप लोगों के लिए। यहाँ पर काफी बच्चे बोलेंगे सात हजार तो सर बहुत होता है, कहीं भी पता कर लेना बच्चे, सबसे कम फीस रहेगी। और ये फीस हमारी नहीं है, ये फीस हमारी नहीं है, जो आप रहोगे खाना पीना बच्चे उसकी ये फीस है दस पंद्रह हज़ार रुपये, क्योंकि यहाँ पे यूनिवर्सिटी है बच्चे आसपास में, दस पंद्रह हज़ार रुपये से कोई पीजी भी कम नहीं मिलता है। ये तो मैं धर्मेंद्र सर और अंकित भाटी सर का बच्चे बहुत मैं कहना चाहूँगा कि उन्होंने जो वो जो आप लोगों के लिए कर रहे हैं वो बहुत ही काबिल तारीफ है। और ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है कि इस फीस के अंदर बच्चे बैच की कोई फीस नहीं है, आप लोगों से कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। जो चीज़ें नोट्स प्रोवाइड की जाएगी, टी शर्ट प्रोवाइड की जाएगी, इनका कोई चार्जेस नहीं होगा, सब कुछ आपको फ्री देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो बैच शुरू हो जाएगा चौबीस को, इंतजार मुझे रहेगा। पांच चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई जो फेज टू में आपका सिलेक्शन जो है श्योर कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूं कि इन पांच चीज़ों पे आप काम करेंगे, अपने आप को इवैल्यूएट कीजिए, अपनी रिकॉर्डिंग्स कीजिए, आप लोगों को निश्चित तौर पर अपना जो है जो है इवैल्यूएशन पता चलेगा और कहां पर कैसे किस किस चीज़ को इंप्रूव करना है, कैसे उसको बेटर तरीके से रिलेट करना है, वो भी प्यारे बच्चों आप जो है कनेक्ट कर पाएंगे। सो आज के लिए इतना ही, मिलूंगा एक और इंपॉर्टेंट छोटे से इवेंट्स के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ऐसे खुशियां बांटते रहिए। बाबा take care, thank you so much.